वेल्कम, मिस्सेलेनियस कोस्चिन्स, SBI क्लर्प के लिए, मिस्सेलेनियस कोस्चिन्स के इस मॉक टेस्ट में आप समों का स्वारत है, कुल मिनागर के यहां five questions दिये गये हैं, three minutes का time दिया जाता है, आप इनको बनाईए, उसके बाद मैं इने solve करूगा, अगर कोई question tough लगे, तो उसको बाद में बनाईएगा, आगे बढ़ जाईएगा, और बागी question को बनाने के बाद बनाईएगा, तो आप maximum score कर पाएंगे, then start! My dear students, मैं अमर कुमार सिंग, अमर सर, Unacademy पर भी हूँ, जो एक free learning app है, मैंने यहां पर ठेरों lessons और courses बनाए है, जो बैंक, SSC और railway exam के लिए बहुत ही लावदायक है, इनका लाव उठाने के लिए आप download करें, Unacademy learning app. झाल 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 36 into 12 36 into 12 pi 360 360 and 72 432 432 pi centimetre cube is the answer 432 One part is lent at a simple interest of 5% per annum and the other at 7% per annum. After two years, the total sum received is Rs. 27,680. The sum lent at 6% per annum is. ये method of allegation का best example है. किसे rate वाले में कौन सा rate वाला मिलाया तो क्या rate मिला? 5% वाले में 7% वाले को मिलाया तो कौन सा परशन मिला? Two years के वो sum 27,680 हो जाता है. इसका मतलब ये हुआ कि 24,800 है. इसको less कीजिए 25 से 2,680, 2,880. 2,880. In two years, but in one year, 1440 रुपेश. In one year. ये क्या होगा? Simple interest. Amount वा न ये पैसा इतना हो जाता है, Mr. Dhan. So two years में. So two years में interest इतना हुआ, तो one year में कितना हुआ? समझे हैं? अब 5% के rate पर पहला sum, दूसरा 7% के rate पर और overall जो है, वो मिलता है interest. 1,440 रुपेश out of 24,800 ये कितना पर सेंट है? 8 से किजी. 8 से किजी. इसके difference को यहाँ लिखते हैं, 155 यानि 25. इसके difference को यहाँ लिखते हैं, 210, 717 यानि 37. इसी ratio में दोनों sum होते हैं. इसका ratio मतलब दोनों पैसा जो है, कुल मिला कि 24,800 वो इसी ratio में दोनों जगार लगाया गया, 37 means what पूछा जा रहा है? तो यह total कितना हुआ है? total add कर दीजी, 62. और total कितना दिया हुआ है? total यहाँ पर, रुपेस, 24,800. यह total sum है, 62 से divide किजी, कितने बार में कड़ेगा? एक दम 4 times में या रहा है, 400. तो हमसे पूछा गया, कि यह कितना था? इन्टो 400, 37 का डबल, 74 का डबल, 148 and 20, 14,800 रुपेज, अंसर, बुले, समझ में आया कि नहीं. यह allocation का best example है, इस person के rate पर, इस person के rate पर, कुल मिलाकिक, इस person के rate पर, this is mean value. ठीक है? यह कहां से आया? amount में principal को less किया तो आया. चलिए. इसके बार next. third number question. The present age of Mahesh is two-third that of his father. After six years, the father's age will be thrice the age of Kamal. If Kamal celebrated his fourth birthday seven years ago, what is Mahesh's present age? Kamal ने seven years पहले अपना चौथा बर्थ दे मनाय था, यानि आज वो 11 जुसका है. आज Kamal 11 का है, six years के बाद वो 17 का होगा. और six years के बाद फादर का एज, Kamal के इसका तीन गुना होगा, triple. तो 17 इंटो 3, 51 years फादर का होगा. Six years के बाद फादर का है, 51 years, तो आज है 45 का. और आज फादर का एज है 45 years. और महेश का एज, इनके बीच में रेश्यो है 2 थर्ड. 3 means 45, इंटो 15, 2 means how much. 30 years answer, 30 years answer, none of these. नहीं समझें, फिर से बोगेता हूँ. Kamal ने seven years पहले अपना बर्स दे मनाया था, fourth, तो आज हुआ 11 का. Six years के बाद 17 का होगा, उस समय फादर के इस तीन गुना होगा, 51 होगा, और फादर six years के बाद 51 के होगे, तो आज six less के जिए 45 के हैं, और आज फादर three हैं, तो महेश two है, three means 45, two means how much. ठीक है, यह कितना number question था, fourth number. अजिक हाद, आजिक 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 हाद, In the beginning, after three months, B withdraws 5,000 and C withdraws Rs. 8,000. They get a profit of Rs. 1806 at the end of the year. B's share the profit is. Capital के रिश्यो में profit का distribution होता है. इन तीनों ने जो इन्वेस्टमिन किया, वो देखिये. 1000 है, तो हम लोग 25 बोलते हैं. 1000, 20,000, 40,000. इतना इन्वेस्ट किया. त्री मंस के बाद B ने निकाल लिया. तो त्री मंस तो B करा है. 5,000 निकाल लिया, तो 15,000 रहा है. ठेक. इसके बाद. सेव ने भी निकाल लिया, 8,000. तो ये थ्री मंस रहा. और 8,000 निकाल लिया, तो 32,000 रहा, जो आगी कर्डिनू करेगा. वर ये तक बिजनस चला, ये नहीं कुछ नहीं किया. इसता मतलब एका 12 मंस रहा. ये बाकी 9 मंस रहा, ये बाकी 9 मंस रहा. इसे solve करना है. तो मुझे ही लगता है. 15 इंटू 3, 45 प्लस 20, 65 इंटू 3, क्यों नहीं लिखें? 32 इंटू 3, 96 प्लस 40, 136 इंटू 3, क्यों नहीं लिखें? और ये 100 इंटू 3, क्यों नहीं लिखें? ताक ये 3 कंसल नहीं हो जाए. ये ratio हो हुआ. तोटल कितना हुआ? 300 हुआ. यानि तोटल हुआ 301. होगा बोरी? यानि ratio है, फिर से लिखता हुआ नीचे. ये ratio हुआ 100 इस्टू 65 इस्टू 136. और तोटल कितना है? 301. तोटल दिया हुआ 1806. तोटल हरोगे इस 1806. जो ये कितना काहिए? 6 ताइम्स. तो बी का पुचा है, ये भी 6 ताइम्स. 130 इस्टू 3, 3.90 रुपीज और से. से लिए भी 6 ताइम्स. सवाज में आगे हुआ ये पाटन सिट काई निचे काई. ये कितना कुच्छन था? ठीक है? ये इसे अपू। फुच्छन थाज़ आगे. ये व क्वच्छन नियोग उचस lets्ट कान।.. निच्छन थात पुच्छन एप काई. इसे अपन एक आगे काई Canada, ये सुच्छन थापनों 5 ताअत्न? ।. 45 माने 55% पास, शे जांसे बताता हूं कैसे हैं? यह तोर फंड़ेट स्टुंट्स हैं, फैल स्टुंट्स वो योगी फिजिक्स में फैल हुए, 20% फिजिक्स में फैल हुए, 40% कमेस्टी में फैल हुए, 15% दोनों में फैल हुए, तो यहाँ 20 है, यहाँ पर 15 है, यहाँ 40 माइनस 15 जानी 25 है, 20 प्लस 25, 45 यह पूर्शन कितना हुआ, 100 माइनस 45 जानी 55 परसंट, इस सावज में आया? मुझे पूरी उमीद है कि आपने इस सेशन को एंजॉय किया होगा, आपको आपके एक्जाम के लिए, All the best!